जाए हैं अरीयल की सब्जी में अच्छा हाई साफ्रोटीन होते हैं जो सब्सक्रा करें इंस्टेंट अनर्जी डिता है अगर अगर लग रहा है कि इसमें से नाारेल वाली आती ये ऐसा помच भी होता है मैंने यहां पर फ्रेश नारील लिया है आप चाहो तो यहां पर सूखा हुआ भी ले सकते हो तो हम नारील को छोटे-छोटे टुकड़े करके ग्राइंडर जार में डालके इस तरह से पीस लेंगे अच्छे से एकदम पारी इसके बाद मैं एक पैन ले रही हूं जिसमें मैं दो पड़े चममच तेल के डाले हूं फिर अधा चममच राइ यहां पर मैं टी स्पून लिया है राइ चीटे मारती है थोड़े देर तक ऐसे तो जबता ही चीटे माना बंद कर देगी इसके बाद हम डालेंगे आधा चममच जीरा फिर जीरा डालने के बाद मैं यहां ले आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग में नमक ले सकते हो फिर डाले हूं मैं आधा चममच रेट चिली पावडर हाफ टी स्पून हल्दी पावडर इन तीनों मसालों को हम अच्छे से इसमें मिक्स कर देंगे फिर इन मसालों को मिक्स करने के बाद मैं इसमें डाल तक पकाना है बलाबस इसे दो मिनिट तक मिक्स करना है अब फ्लेम आफ भी करोगे तो भी चले का फिर जह हमारी नारियल की सब्जी बनकर के तयार है और यह सब्जी पांच मिनट भी नहीं लेती है बनने में और यह पनीर से भी ज्यादा टेस्टी सब्जी बनती है तो आप हम मिलते नेक्स वीडियो में वीडियो को लाइक करना शेर करना एक पर कॉम compression कर लेना और इस चैनल को सब्सक्राब कर लेना अगर आप इस्टैनल पे नए है तो और मुझे इंस्टाग्रम में फॉलो करना उसके लिंग मेंने description में देखे रखेए हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बाबाई